नमस्कार साथियों। साथियों, rajasthan कर्मचारी चयन बोर्ड ने अध्यापक सीधी भर्ती प्रतियोगी परीक्षा का विस्तृत पाठ्यक्रम जो है जारी कर दिया गया है। आज हम बात करेंगे लेवल टू के बारे में। इसमें paper pattern क्या होता है, इसके लिए टॉपिक वार कौन कौन सी बुक्स पढ़नी है, rpsc की पढ़नी है या एनसीईआरटी की पढ़नी है या कौन से टॉपिक के लिए जो है गाइड पढ़नी है, इसके बारे में बात करेंगे। और एग्जाम के लिए जो है पढ़ाई के दौरान हमारी रणनीति क्या रहनी चाहिए, इसके बारे में जो है बात करेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सर्वप्रथम हम बात करते हैं teacher ग्रेड थर्ड मुख्य परीक्षा लेवल टू का paper pattern जो है क्या होता है। तो paper pattern की अगर बात करें तो इसमें कुल मिलाकर के 150 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी 150 क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे और प्रत्येक क्वेश्चन दो अंक का है, तो कुल जो है टोटल मार्क्स 300 है। इसके लिए आपको दो घंटे और 30 मिनट का समय दिया जाएगा। जैसा कि REET में नेगेटिव मार्किंग नहीं थी, परंतु teacher ग्रेड थर्ड मुख्य परीक्षा जो होनी है उसमें वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग है, तो इसमें जो है तुक्के नहीं लगाने हैं। अगर syllabus डिवाइडेशन की बात करें तो यह छह पार्ट में जो है डिवाइड किया गया है। तो अब हम बात करते हैं syllabus की और इसके लिए कौन-कौन सी बुक्स पढ़नी है। तो पार्ट वन 80 मार्क्स का रहेगा, 80 अंक का रहेगा, जिसमें rajasthan का भौगोलिक, ऐतिहासिक, सांस्कृतिक ज्ञान और राजस्थानी भाषा से संबंधित जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके लिए अगर बुक्स की बात करें तो इसके लिए जो हमारी rajasthan बोर्ड में हमारा rajasthan जो बुक्स चलती हैं कक्षा छह से आठ के लिए, वो आपको जरूर पढ़नी है। इसके अलावा rajasthan अध्ययन जो कक्षा नौ से कक्षा बारह तक, पार्ट एक से पार्ट चार तक जो चल रही है, उसको भी आपको जो अच्छे से पढ़ना है। जो टॉपिक आपके इसमें है syllabus देख लेना है और syllabus में जो जो टॉपिक है वो आप कक्षा छह से लेकर के कक्षा बारह तक जो भी rajasthan अध्ययन में है उसको जो है पढ़ना है। अगर ये पढ़ लेते हैं तो उसके बाद आपको कोई भी एक गाइड पढ़नी है। आप लक्ष्य rajasthan जो भाग वन और भाग टू आता है इसको पढ़ सकते हैं, या अन्य गाइड अगर पढ़े तो पैनोरमा पढ़ सकते हैं। इसमें से एक गाइड पढ़नी है, दोनों नहीं पढ़नी है। अगर आपने जो rpsc की सभी किताबें पढ़ ली है तो उसके बाद एक गाइड आप जो है वो देख सकते हैं। इसके बाद आप पिछले वर्षों के जो भी प्रश्न पत्र हैं वो एक बार जरूर अध्ययन कर लें, इसका अच्छे से अध्ययन कर लें, जिससे आपको पता चल जाएगा कि किस प्रकार से क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं और किस प्रकार से हमें अटेंड करना है। पिछले वर्षों के जो भी प्रश्न पत्र हैं वो आप एक बार जो है गहनता से अध्ययन कर लें। इसके बाद जो है पार्ट टू की बात करें तो पार्ट टू फिफ्टी मार्क्स का है, पचास अंक का है, जिसमें rajasthan का सामान्य ज्ञान, शैक्षिक परिदृश्य, निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम और सामयिक विषय से संबंधित जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर rajasthan का सामान्य ज्ञान की बात करें तो इसमें rajasthan के प्रतीक चिन्ह हैं, फ्लैगशिप योजनाएं हैं, जन कल्याणकारी योजनाएं हैं, इससे संबंधित जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये कुछ लेटेस्ट है, इसकी पीडीएफ भी जो है आप प्राप्त कर सकते हैं या सुजस से जो है पढ़ सकते हैं। इसके बाद शैक्षिक परिदृश्य, जिसमें शिक्षण अधिगम के नवाचार है, विद्यार्थी कल्याणकारी योजनाएं हैं, एसएमसी, एसडीएमसी।
जो विद्यालय प्रबंधन समिति है, इसके बारे में जो पूछा जाएगा। इसके अलावा राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो है 2020 है, इसका rajasthan के संदर्भ में जो है पूछा जाएगा। इसके अलावा निःशुल्क अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम जो है इसमें आरटी 2009 और rajasthan के संदर्भ में आरटी 2011 से संबंधित क्वेश्चन होंगे। निजी स्कूलों में जो है निःशुल्क प्रवेश जो होता है उसके बारे में जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इसके लिए आरटी 2009 और 2011 के लिए आप गूगल से पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं या मेरे Telagram Link पर जो है वो दे दी गई है, उस उससे जो है वो ये पीडीएफ पढ़ सकते हैं, ऑथेंटिक जो है पढ़ सकते हैं। इसके अलावा अगर सामयिक विषय की बात करें, करंट जीके की बात करें, तो करंट जीके में आपको जो मंथली क्रोनोलॉजी आती है इसका तो अध्ययन करना ही है। इसके अलावा आप जो मूमल बुक्स आती है इसका अध्ययन जो है जरूर कर लें। इसके बाद हम पार्ट थ्री की बात करें तो पार्ट थ्री जो है 120 अंक का है, 120 मार्क्स का है, जिसमें संबंधित विद्यालय विषय का ज्ञान, यानी जो आपका सब्जेक्ट है उससे संबंधित जो है 120 क्वेश्चन, सॉरी 60 क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे जो 120 अंक के होंगे। तो इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे हिंदी की, हिंदी के बाद सामाजिक अध्ययन और गणित विज्ञान के लिए क्या क्या जो है पढ़ना है। तो सबसे पहले अगर बात करें हिंदी की, तो हिंदी के लिए आप rajasthan बोर्ड में जो अभी हिंदी व्याकरण जो चल रही है कक्षा नौ से बारह के लिए, उसका अध्ययन अवश्य कर लें, क्योंकि पूरा जो है व्याकरण का टॉपिक है और व्याकरण के सभी टॉपिक जो है यहाँ दे रखे हैं लगभग, तो उसका अध्ययन जो है एक बार अवश्य कर लें। इसके बाद हालांकि काफी मार्क्स जो है इसके है, 120 अंक का है, तो इसके लिए आप राघव प्रकाश की बुक्स जो आती है उसको अच्छे से जो है पढ़ें। और इसके अलावा और पढ़ना चाहे तो आप कामता प्रसाद गुरु को पढ़ सकते हैं, कामता प्रसाद गुरु की जो ऑथेंटिक बुक्स है उसको आप देख सकते हैं। हालांकि ये 300 में से 120 अंक का है तो काफी वेटेज जो इसका रहेगा। इसके अलावा आप जो पिछले वर्षों के जो प्रश्न पत्र हैं उसको जो है आप हल कर सकते हैं। जैसे सब इंस्पेक्टर के लिए जो पेपर आता है वो पूरा हिंदी व्याकरण का आता है, या जो भी 1st grade सेकंड ग्रेड में जो व्याकरण का टॉपिक है उससे संबंधित जो भी क्वेश्चन अभी तक पूछे गए हैं उसको आप हल कर सकते हैं। सेकंड अगर बात करें सामाजिक अध्ययन की, तो सामाजिक अध्ययन के लिए rajasthan बोर्ड की जो कक्षा 6 से 12 तक जो बुक्स पर चलती है उसको तो पढ़ना ही है। और इसके अलावा जो है एक गाइड का आप सहारा ले सकते हैं, लक्ष्य अच्छी गाइड है, इसका इसको आप पढ़ सकते हैं, या अन्य गाइड जो आप पढ़ रहे हैं या जो पहले पढ़ी है उसको आप जो है वो देख सकते हैं। इसके अलावा जो भी गत वर्षों के जो प्रश्न पत्र हैं उसको आप एक बार गहनता से पढ़ लें, उससे आपको जो है पूरा पता चल जाएगा कि किस प्रकार से क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। अगर बात करें गणित और विज्ञान की, तो गणित विज्ञान के लिए जो है कक्षा 6 से 10 तक की ग्यारहवीं बारहवीं की बुक्स जो है नहीं पढ़नी है। कक्षा छः से दस तक की जो बुक्स है गणित और विज्ञान दोनों की, उसमें जो भी टॉपिक आपके इसमें syllabus में है वो टॉपिक जो है आप एक बार चिन्हित कर लें और उसके बाद उन टॉपिक्स को अच्छी तरह से जो है वो पढ़ लें। इसके अलावा रामनिवास मथुरिया की जो बुक्स आती है गणित की, वो भी अच्छी बुक्स है, इसको आप देख सकते हैं। विज्ञान के लिए लूसेंट आती है, उसमें से जो टॉपिक आपके हैं वो देख सकते हैं, क्योंकि ये 120 अंक का है तो काफ़ी सारा वेटेज है इसका, तो इसको अच्छे से जो है आपको तैयार करना होगा। मेरिट काफ़ी जो है इसमें, इस पर जो है प्रभाव डालेगी है। इसके बाद पिछले वर्षों के जो प्रश्न पत्र हैं ये आप एक बार जो अवश्य देख लें। अगर बात करें पार्ट फोर की, पार्ट फोर जो है वो 20 मार्क्स का है, 20 अंक का है, और इसमें शैक्षणिक रीति विज्ञान से संबंधित क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे, यानी शिक्षण विधियों से संबंधित जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसमें हिंदी, अंग्रेजी, गणित, सामान्य विज्ञान, सामाजिक अध्ययन से संबंधित शिक्षण विधियां होगी। ये केवल 20 अंक का ही है, तो इसका वेटेज जो है कम दिया गया है। इसके लिए आप कोई भी गाइड का सहारा ले सकते हैं। बीस अंक का ही है तो एक कोई भी अच्छी सी गाइड ले लें, उसको चार पांच बार पढ़ेंगे तो अच्छे से जो है आप याद कर लोगे। अगर बात करें पार्ट फाइव की, तो पार्ट फाइव जो है बीस अंक का है शैक्षणिक मनोविज्ञान, और पार्ट सिक्स जो है वो दस अंक का है सूचना तकनीकी। इसके लिए शैक्षणिक मनोविज्ञान के लिए जो एनसीईआरटी की बुक्स चल रही है मनोविज्ञान की, कक्षा ग्यारह और कक्षा बारह में, उसकी पीडीएफ जो है एनसीईआरटी की साइट से प्राप्त कर सकते हैं, या मेरे जो Telagram Link जो डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है वहां से आप वो प्राप्त कर सकते हैं, या मार्केट से आप ले सकते हैं। इसको आप अवश्य पढ़ लें। और इसके बाद अगर आपके पास टाइम हो, अगर समय हो, तो उसके बाद जो है आप पीडी पाठक को पढ़ सकते हैं, ये ऑथेंटिक बुक्स है। अगर आपके पास समय नहीं हो तो वंदना जादौन या कोई भी अन्य बुक्स जो आपने REET में पढ़ी है उसको जो है आप पढ़ लें एक बार। इसके बाद जो भी पिछले वर्षों के जो प्रश्न पत्र हैं जो REET में आए हैं या 3rd grade या सेकंड ग्रेड में जो भी आपके टॉपिक में है, वो क्वेश्चन आप एक बार अवश्य मिलान कर लें। उसके बाद अगर बात करें सूचना तकनीकी की, जो दस अंक का ही है, इसके लिए आप सूचना प्रौद्योगिकी जो कक्षा नौ में एक बुक्स चल रही है वो आप जो है ले लें, उसको अच्छे से पढ़ लें। उसके बाद वो पढ़ने के बाद जो है किसी भी गाइड का आप सहारा ले सकते हैं। और अगर ये पढ़ ली है तो उसके बाद जो पिछले वर्षों के जो प्रश्न पत्र हैं उसको आप अवश्य जो है अच्छे से मिला लें। धन्यवाद।